आज के video में मैं आपको बताने वाला हूँ कि बीरिंग के लिए जो synthetic material use होता है वो क्या होता है और किस किस टाइप का जो synthetic material use किया जाता है बीरिंग के लिए और इस synthetic material को क्यों यूज किया जाता है, क्या क्या इसकी qualities हैं जिसके कारण synthetic material के बीरिंग ज़्यादातर आजकल बनाए जाते हैं। तो आज के video में मैं इसी सब के बारे में बताऊंगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हरिचंद आपके अपने चैनल technicalharisir में आपका स्वागत करता हूं। इस चैनल पर आपको टेक्नोलॉजी से संबंधित और इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी से संबंधित सभी video मिलेंगे। Video को अंत तक देखा करें और ध्यान से समझा करें। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम synthetic material के जो गुण होते हैं जिसके कारण इसको बीरिंग के लिए यूज किया जाता है उसके बारे में बात करेंगे। तो जो बुश बीरिंग आजकल जो बनाए जाते हैं ज़्यादातर synthetic material के बनाए जाते हैं। इसमें मुख्य रूप से प्लास्टिक प्रयोग की जाती है। तो प्लास्टिक का जो प्रयोग किया जाता है, जो synthetic material का यूज किया जाता है इसके लिए, तो यह एक रस्ट फ्री होती है, जंग प्रतिरोधी होती है और इसकी आसानी से ढलाई की जा सकती है। जैसे इसकी कास्टिंग मशीनिंग आसान होती है और इसमें लुब्रिकेशन की ज़रूरत नहीं होती, सेल्फ लुब्रिकेटेड होती है, साउंड फ्री यूज होता है और लो वियर रेट, ये मतलब जो कम घिसती है। तो अब टाइप्स ऑफ synthetic material के बारे में बात करेंगे हम। जो मुख्य रूप से जो material synthetic material use किए जाते हैं बीरिंग के लिए, उनमें सबसे पहला है laminated phenolics, दूसरा Teflon PTFE जिसके बारे में मैं आगे विस्तार से बताऊंगा आपको, और तीसरा है Nylon. तो ये मुख्य रूप से तीन प्रकार के synthetic material bearing के लिए यूज किए जाते हैं। अब हम सबसे पहले बात करेंगे Nylon के बारे में। यह एक सेल्फ लुब्रिकेटिंग material होता है और हल्के भार के लिए इसका यूज किया जाता है। इसमें फ्रिक्शन कम होता है, जैसे लो फ्रिक्शन होता है इस मटेरियल में। और इस मटेरियल की जो मैकेनिकल प्रॉपर्टी जैसे machining, casting, low wear rate और रिजिडिटी अच्छी होती है। मतलब इसको कास्ट करना बहुत ही आसान होता है और इसका वियर रेट भी बहुत कम होता है और इसकी मशीनिंग भी आसान तरीके से की जा सकती है। दूसरा मटेरियल है Teflon PTFE, poly tetra fluoro ethylene. तो ये मटेरियल भी सेल्फ लुब्रिकेटेड है और इसका कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन बहुत ही कम है और माइनस तीन सौ तीस डिग्री से तीन सौ साठ डिग्री एफ तापमान में भी इस ये मटेरियल सही से काम करता है और इस पर किसी भी केमिकल का प्रभाव नहीं पड़ता, कोई भी मतलब केमिकल रिएक्शन का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता, परंतु यह महंगा मटेरियल होता है उनकी बजाय दूसरों की। तो तीसरा है laminated phenolics.
इस मटेरियल की जो हाई स्ट्रेंथ होती है और यह जो कॉटन फैब्रिक्स, एस्बेस्टोस और फेनोलिक रेजिन का बना होता है, ये इसके कंटेंट हैं जिनका बना होता है ये। इसमें जो सबसे बढ़िया क्वालिटी है इसकी शॉक एब्जॉर्ब करने की इसमें गुण होता है इसमें, और इसकी थर्मल कंडक्टिविटी, जो थर्मल कंडक्टिविटी भी इसकी कम होती है। इसके अतिरिक्त कई और भी बीरिंग के जो मटेरियल होते हैं वो भी महत्वपूर्ण हैं, जैसे कॉपर लेड एलॉय के जो बीरिंग होते हैं वो हाई लोड के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे टरबाइन वगैरह में। और दूसरे होते हैं जो aluminium alloy के जो बीरिंग होते हैं वो बहुत ही हाई स्ट्रेंथ के होते हैं और हैवी लोड के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। और जहाँ पे भी हाई थर्मल कंडक्टिविटी हो, जिस जहाँ पे भी ज़्यादा हाई थर्मल का मतलब ज़्यादा टेम्परेचर होता है, तो उसके लिए भी aluminium alloy के बीरिंग इस्तेमाल किए जाते हैं। अब तीसरे नंबर पे हम बात करते हैं white metal की, जो टिन बेस होता है और लेड बेस भी होता है इसका। जो टिन बेस को हम babbit metal कहते हैं और ये कम भार के लिए, जो हल्के कामों के लिए यूज करे जाते हैं। चौथे प्रकार के हैं जो कैडमियम बेस एलॉय के हैं, जो निकिल और कॉपर के बने होते हैं और ये हाई टेम्परेचर और हैवी लोड के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। तो और cast iron के जो बीरिंग होते हैं उनका प्रयोग हल्के लोड के लिए और कम स्पीड के लिए किया जाता है। तो मुझे उम्मीद है कि आप बीरिंग के लिए जो synthetic material हैं और कुछ और भी महत्वपूर्ण जो मटेरियल हैं वो क्यों यूज किए जाते हैं, हर एक के बारे में अच्छी तरह से समझ गए होंगे। तो video को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको video का कंटेंट अच्छा लगा है तो इसको लाइक करें और शेयर करें, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you, धन्यवाद।